नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं वृषभ लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर के। कल हमारी बातचीत मेष लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर के हुई थी। वृषभ लग्न ये शुक्र की राशि है, हालांकि ये मूल त्रिकोण राशि नहीं है, भूमि तत्व की ये राशि है, स्थिर राशि है और मंगल इस लग्न में बारहवें भाव के मालिक होते हैं, यानी द्वादशेश होते हैं। कुंडली का छठवां, आठवां, बारहवां भाव दो स्थान कहलाता है और कुछ मुख्य भावों को छोड़कर यदि इस भाव के भावेश बाकी के भावों में बैठें तो उस भाव के प्रभाव में न्यूनता ले आ देते हैं। हालांकि मंगल और शुक्र आपस में नैसर्गिक शत्रु नहीं हैं, परंतु यदि द्वादशेश होकर के मंगल बाकी के भावों में बैठेंगे तो अपना किस प्रकार का प्रभाव देंगे, आइए हम क्रमशः इसको जानते हैं। प्रिय दर्शकों, कल आप सबों से मैंने पूछा था कि जन्म कुंडली में लग्न के मालिक छठवें, आठवें, बारहवें भाव में हो तो इसे हम कौन सा योग कहेंगे। आप सबों ने लगभग 90% दर्शकों ने इसका सही जवाब दिया, इसे हम अवयोग कहेंगे। अवयोग, अवयोग क्यों? क्योंकि अव ये उपसर्ग है और किसी चीज की कमी के लिए इसको उपयोग में लिया जाता है, जैसे अवनति। अवनति तो जब भी किसी व्यक्ति की कुंडली में लग्नेश छठवें, आठवें, बारहवें में हो तो ये योग बन जाता है अवयोग और जातक को जीवन काल में जीविकोपार्जन के लिए संघर्ष करा देता है। अब हम आइए देखते हैं कि मंगल इस लग्न में कैसा प्रभाव देने वाले हैं। यदि आप वृषभ लग्न के हैं और यदि आपकी कुंडली में मंगल लग्न में ही बैठे हैं तो इसका मतलब है कि एक बात तो तय है, वृषभ बैल के समान मेहनत करने वाले यानी मेहनती, ऐसे लोग धुन के पक्के होते हैं। रंग गेहुआ, दांते, अगर दांत देखा जाए तो सुंदर, लेकिन बड़े-बड़े दांत दिखाई पड़ते हैं। ऐसे लोग मेहनत, इनके जीवन काल में सबसे ज्यादा जो चीज पाया जाता है वो है मेहनत। मेहनत इनके जीवन काल में सबसे अधिक देखने को मिलती है। और मंगल कौन है? तो मंगल है पराक्रम। मंगल का भी तत्वतः मूल स्वभाव जो है वो पराक्रम है, हालांकि वो जल्दबाजी है, लेकिन फिर भी द्वादशेश मंगल अगर लग्न में बैठेंगे, यहां ये बात मैं पूर्व में भी बता चुका हूं, फिर से दोहरा देता हूं कि ये आपका व्यक्तित्व है और बाकी के किसी भी भाव के स्वामी यहां पर आकर के बैठेंगे तो इसका मतलब है कि उस भाव का प्रभाव आपके व्यक्ति, व्यक्तित्व में दृष्टिगोचर होगा। तो द्वादशेश आकर के अगर लग्न में बैठ जाएं तो जातक निश्चय ही खर्चीले स्वभाव का होगा, फिजूल खर्ची होगा। लेकिन ऐसे लोग, अब वृषभ लग्न के लोग होते कैसे हैं? अपने धुन के तो पक्के होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शौकीन भी होते हैं, खुशमिजाज होते हैं, अपने आप में रहना पसंद करते हैं, अपने ऊपर खूब खूब खर्च भी वो करते हैं। वैसे तो उनका मुख्य ध्येय परिवार को, परिवार वालों को लेकर के चलना होता है, लेकिन अपने ऊपर भी वो खूब खर्च करते हैं।
और व्ययेश आकर के लग्न में बैठ जाएं तो जातक अपने ऊपर खर्च खूब करेगा। यहां यह बात ध्यान रखने वाली है कि इस लग्न में मंगल कोई कारक प्लेनेट नहीं है, अतः हमेशा यह याद रखिएगा कि मंगल कोई श्रेष्ठ फल देने वाले नहीं कहे जाएंगे। यहां पर अगर लग्नगत मंगल है तो निश्चय ही आप जन्म लग्न से मांगलिक हैं। मंगल का लग्न में होना, आप मेहनती तो हैं लेकिन आपके अंदर उग्रता ज्यादा है, धैर्य की कमी है, बहुत जल्दी किसी चीज का निर्णय ले लेते हैं और बाद में पछताते हैं, यानी ये आपकी कमी है। मैं यहां सलाह दे दूं कि मैं यही कहूंगा कि इस लग्न में मंगल के रत्न से बचना ही श्रेष्ठ होगा, क्योंकि आप किसी भी प्रकार से मंगल को अगर बल देते हैं तो मंगल को बल देने का अर्थ है आपके व्यय भाव को बल देना, और व्यय भाव को बल देंगे तो व्यय की अधिकता बनी रहेगी। प्रिय दर्शकों, मंगल पापग्रह हैं और याद रखिए कि इनकी दृष्टि भी इनकी दृष्टि भी कष्टप्रद ही कई बार होती है। तो यहां पर बैठ करके अपनी चौथी दृष्टि ये डालेंगे कुंडली के सुख भाव पर, यानी कुंडली के चतुर्थ भाव पर, जो स्व उपार्जित धन का भाव है, भूमि भवन वाहन सुख का भाव है, मां का भाव है, मित्र का भाव है, और इस भाव पर उनकी दृष्टि होने के कारण यहां पर राशि जो बनती है सिंह राशि बन जाती है। ये सूर्य की राशि है और यहां पर अगर वो दृष्टि डालेंगे तो घर में आपके द्वारा कलह उत्पन्न होने लगेगा। आपके चिड़चिड़े स्वभाव के कारण आपके घर में कलह की स्थिति उत्पन्न हो पाए हो जाएगी। माता के साथ ये संबंध कई बार खराब करा देते हैं। लोग जो भी आपसे जुड़ेंगे, विशेष रूप से जो आपके मित्र कहे जाएं, वो आपसे केवल लाभ लेने के लिए जुड़ेंगे, आपका इस्तेमाल करके आपको फिर छोड़ देंगे। वहीं सप्तम पर मंगल की दृष्टि पड़ेगी, जो कि उनकी खुद की राशि है। सप्तम पर अपनी ही राशि पर उनकी दृष्टि पड़ने के कारण आपके दाम्पत्य जीवन को मधुर सुखद बनाएंगे। हालांकि पत्नी का स्वभाव कुछ हद तक चिड़चिड़ा होगा, लेकिन फिर भी दाम्पत्य जीवन मधु मधुर होगा। व्यापार के क्षेत्र में श्रेष्ठ लाभ दिलाने वाले होंगे और सप्तम भाव पर पड़ रही मंगल की दृष्टि आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगी। धनु राशि गुरु की राशि है, मित्र राशि है। लग्नगत मंगल अपनी आठवीं दृष्टि से अष्टम स्थान को देखेंगे। द्वादशेश होकर के अष्टम स्थान को, द्वादशेश होकर के लग्न में बैठे हैं, अष्टम स्थान को देख रहे हैं, तो आयु में कमी तो नहीं होने देंगे, लेकिन स्वास्थ्य से संबंधित समस्या उत्पन्न करेंगे, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी उत्पन्न करेंगे। आपके व्यक्तित्व में चिड़चिड़ापन बहुत ज्यादा भरा होगा। आपका व्यक्तित्व कहीं ना कहीं इस बात को लेकर के, आप इस बात को लेकर के पीड़ित होंगे कि आपके उग्रता और क्रोध के कारण जो भी आपसे जुड़ता है कुछ दिनों के बाद ही उसके संबंध आपसे खराब हो जाते हैं। ये मंगल ये मंगल जाकर के कुंडली के यदि द्वितीय भाव में बैठ जाएं, धन भाव में, तो बुध भी उनके सामान्य मित्र हैं, नैसर्गिक शत्रुता उनसे नहीं है। अब द्वादशेश होकर के जाकर के धन भाव में बैठे हैं, तो यहां पर यह बात पुनः ध्यान दे दी जाए कि सबसे पहले तो आपको यह देख लेना है कि बुध के साथ इनकी तात्कालिक मैत्री होनी चाहिए, क्योंकि यहां बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से आपके पंचम भाव को इसके बाद अपनी सातवीं दृष्टि से अष्टम स्थान को और अपनी आठवीं दृष्टि से भाग्य भाव को देखेंगे। तो सबसे पहले तो इसके बारे में बता दूं कि भाग्य भाव पर इनकी दृष्टि पड़ेगी, जो कि अत्यंत श्रेष्ठ है, क्योंकि यहां पर उनकी उच्च राशि हो जाती है और उच्च राशि पर उनकी दृष्टि पड़ने के कारण आपको निश्चय ही भाग्यवान बना देंगे, इसमें कोई संशय नहीं। द्वादशेश होकर के जरूर ये धन भाव में बैठे हैं, लेकिन इससे दिक्कत इतनी ही हो जाती है कि जातक अगर उग्र स्वभाव का हुआ, क्रोधी हुआ, तो अपने ही गलत निर्णयों के कारण, अपने क्रोध के कारण कुटुंब में झगड़ा लड़ाई की स्थिति उत्पन्न कर लेगा और इसके चलते उसकी पैतृक संपत्ति खतरे में पड़ जाएगी। द्वितीय भाव वाणी का भाव है, यहां द्वितीय भाव नेत्र का भी भाव है। इस भाव में बैठे मंगल नेत्र से संबंधित विकार भी उत्पन्न कर देते हैं, भाई के साथ संबंध खराब करा सकते हैं। अचल संपत्ति जो पैतृक संपत्ति है उसमें भाई के साथ विवाद उत्पन्न कर सकते हैं। अगर हम दृष्टि की बात करें तो उनकी चौथी दृष्टि पड़ेगी, वो खुद बैठे हैं mithun rashi में, बुध की राशि में, चौथी दृष्टि डालेंगे बुध की ही राशि पर, और बुध के साथ अगर उनकी तात्कालिक मैत्रता वाली स्थिति बनी तो आपके ज्ञान के लिए बहुत अच्छा है। ऐसे लोग जमीन का बिजनेस करके, लाइजनिंग करके, अपनी वाणी से संबंधित काम करके अथवा वकालत से संबंधित कोई काम करके श्रेष्ठ सफलता हासिल कर सकते हैं। ऐसे लोगों के वाणी में यह क्षमता होगी कि कुछ भी बेच सकते हैं। अष्टम भाव पर उनकी दृष्टि पड़ेगी, आयु के लिए ठीक है, लेकिन फोड़ा फुंसी, रक्त से संबंधित समस्या, व्रण घाव से संबंधित चोट चपेट से संबंधित समस्या हो सकती है। आयु का नुकसान नहीं करेंगे, पर फिर भी परेशानी खड़ी कर सकते हैं, क्योंकि वो द्वादशेश होकर के धनभाव में बैठ करके अष्टम को देख रहे हैं। भाग्य के लिए पूर्व में बता चुका हूं, वहां पर उनकी दृष्टि श्रेष्ठ लाभ देने वाली है। पराक्रम व्ययेश जाकर के पराक्रम भाव में बैठेंगे नीच राशि में। सीधी सी बात है कि नीच राशि में जाकर के बैठेंगे तो एक कष्टप्रद होने वाला है। भाइयों के साथ, जो छोटे भाई बहन हैं उनके साथ आपके संबंध को खराब करा देंगे। यहां पर आप किसी भी काम को शुरू करके अंत तक नहीं ले जाएंगे। वैसे तो आपका मूलतः स्वभाव वृषभ लग्न होने के कारण मेहनती है, लेकिन मंगल जाकर के पराक्रम भाव में नीच राशि में बैठे हुए हैं, अतः पराक्रम आप शुरू तो करेंगे, करना भी चाहेंगे, हर दिन आप नए नए ख्याल बनाएंगे, मन में विचार बनाएंगे, नई तैयारी करेंगे, लेकिन उसे अंत तक नहीं ले जाएंगे। या यूं कहिए कि अमली जामा पहनाना, यानी कि बीच में ही प्रारंभ करके छोड़ देने की बुरी आदत आपको लग जाएगी। यानी द्वादशेश अगर जाकर के कुंडली के पराक्रम भाव में बैठे हैं तो यहां पर परेशानी खड़ा वो करेंगे। यहां से उनकी दृष्टि षष्ठम भाव पर पड़ेगी। अब नीच राशि में बैठ करके षष्ठम भाव को देखेंगे तो ऋण से संबंधित समस्या में आपको डाल देंगे। हालांकि शत्रु भाव को देख रहे हैं तो ऋण, शत्रु, इससे संबंधित जितनी भी शिकायतें आपके जीवन में आएंगी, इसके लिए तो आप निश्चिंत हो जाइए कि वो सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, समस्या रहेगी नहीं। वो नीच राशि में बैठे हैं, द्वादशेश होकर के बैठे हैं और अपनी चौथी दृष्टि से षष्ठम स्थान को देख रहे हैं, तो ऋण इत्यादि से संबंधित जितनी भी समस्याएं आपके जीवन में आएंगी, शत्रुता से संबंधित आप शत्रुओं पर राज करने वाले होंगे, ऋण लेकर के आपको फायदा होने वाला होगा, लेकिन ऋण देना नहीं है और शत्रुता पालनी नहीं है, इनसे बचना है। अब यह मंगल भाग्य भाव को देखेंगे, अत्यंत श्रेष्ठ कर्म स्थान को देखेंगे, जो कि यहां पर दसम भाव शनि की राशि है, ये उनकी उच्च शनि की मूल त्रिकोण राशि है, और यहां पर उनकी दृष्टि जो पड़ेगी तो ये आपके पिता के साथ संबंध खराब कराएंगे। और कई बार आपके कार्यों से आपके पिता की सहानुभूति या यूं कहिए कि उनका उसमें सामंजस्य नहीं हो पाएगा। कार्य क्षेत्र में कई बार आपके जल्दबाज निर्णय के कारण आपका काम अधर में लटक जाएगा, ऐसी समस्या हो सकती है, इसका आपको ख्याल रखना है। अब ये द्वादशेश मंगल जाकर के कुंडली में पंचम स्थान, चतुर्थ स्थान में बैठ जाएं, मां के घर में बैठ जाएं तो क्या प्रभाव देंगे? तो भी यहां पर समस्या खड़ी कर सकते हैं। हालांकि यहां पर बैठे मंगल जातक को जीवन काल में भूमि, भवन, वाहन से संबंधित सारे सुख दिलाने वाले होते हैं। जातक का ज्यादा से ज्यादा पैसा इन्हीं चीजों पर व्यय होता है, लेकिन जातक चिड़चिड़े स्वभाव का होगा, जिद्दी होगा, गुस्सैल होगा, घर में ही कलह करने वाला होगा। यहां बैठा मंगल आपको मांगलिक बनाएंगे। उनकी चौथी दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ेगी। सप्तम भाव पर उनकी उन्हीं की राशि होने के कारण वैसे तो दाम्पत्य जीवन में कलह आपके, आपकी पत्नी और मां के बीच के संबंध के कारण आप बीच में पिस, बीच में पिस जाएंगे और आपके मन में हमेशा परेशानी, दाम्पत्य जीवन में परेशानी, या यूं कहिए कि घर में कलह की स्थिति यहां से उत्पन्न होगी। हालांकि आपके कारण तो कम, लेकिन हां आपके अंदर अगर उग्रता का स्वभाव आ रहा है, क्योंकि वृषभ लग्न वैसे तो आप शांत हैं, लेकिन मंगल जाकर के बैठे हैं सुख भाव में। अब अगर आपकी कुंडली में मंगल भी के साथ चंद्रमा भी हो जाए तो आप सिंह राशि के हो जाएंगे, और मंगल चंद्रमा की युति होने के कारण उग्रता बढ़ जाएगी आपके अंदर। अगर यहां पर चंद्रमा नहीं बैठे हैं, धनु राशि में चंद्रमा नहीं बैठे हैं, mesh rashi में चंद्रमा नहीं बैठे हैं, तब तो ज्यादा परेशान होने की बात नहीं है। mithun rashi में नहीं बैठे हैं तब तो ज्यादा परेशान होने की बात नहीं है। लेकिन अगर इन राशियों में बैठे हैं तब कलह के कारण आप होंगे। अगर ऐसी स्थिति नहीं है तो फिर आपके घर में हो सकता है मां और आपकी पत्नी के बीच का मनमुटाव, मतभेद आपके जीवन में तनाव उत्पन्न कर देगा, समस्या उत्पन्न कर देगी। हालांकि यहां बैठे मंगल आपको व्यापार इत्यादि में सफलता दिलाने वाले होंगे, कार्य क्षेत्र में आपको सफलता दिलाएंगे। उनकी सातवीं दृष्टि कर्म स्थान पर और साथ ही साथ आठवीं दृष्टि प्रॉफिट हाउस पर पड़ने के कारण आय से संबंधित क्षेत्रों में सफलता दिलाने वाले होंगे। जातक को विदेश इत्यादि से भी आय के वो रास्ते बनवाते रहेंगे। कर्म क्षेत्र पर उनकी दृष्टि है, कर्म क्षेत्र पर दृष्टि के कारण भी कार्य क्षेत्र में आपको सफलता दिलाएंगे, क्योंकि यहां पर वो दिग्बली हो जाते हैं और दिग्बली होने के कारण इस भाव पर उनकी दृष्टि आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होने वाली है। यहां से आपको श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। यानी कि जन्म कुंडली में अब यहां देखा जाए वृषभ लग्न में, तो यहां पर बैठ करके वो कारक हो रहे थे, यहां पर बैठ करके जहां वो दिग्बली होंगे वहां दृष्टि डालेंगे, यहां बैठ करके उन्होंने भाग्य भाव को देखा, यहां बैठ करके सप्तम कर्म और प्रॉफिट को देखा, तो इन भावों से प्रभाव अच्छा दे रहे हैं। यहां पर मंगल नीच राशि में है और अगर केंद्र में चंद्रमा है तो इनका नीचत्व भंग हो जाएगा। नीचत्व भंग की अवस्था में आपको श्रेष्ठ लाभ, लेकिन रत्न धारण नहीं करना। यहां बैठे मंगल सूर्य की राशि में बैठे हैं, लेकिन मैं तब भी कहूंगा कि इनका रत्न धारण मत करिए, क्योंकि इनको रत-, इनका रत्न धारण करेंगे तो इनमें बल आएगा और बल आएगा तो आपका व्यय बढ़ेगा, तो रत्न धारण नहीं करना।
अब आ जाइए कुंडली में पंचम स्थान पर। द्वादशेश जाकर के कुंडली के पंचम स्थान में बैठे हैं, अपनी मूल राशि से ये छठवें आठवें का संबंध बना लेंगे, यानी षडाष्टक योग बनाएंगे। बुध की राशि में बैठेंगे, बुध के साथ अगर इनका संबंध ठीक नहीं हुआ तो निश्चय ही आपके शुरुआती दौर में शिक्षा का काल बहुत ठीक नहीं होगा, आपकी शिक्षा खराब हो जाएगी, शिक्षा को ये खराब कराएंगे, साथ ही साथ संतान के साथ संबंध खराब कराने वाले होंगे। अगर इस तरह की स्थिति कुंडली में बन रही है तो संतान के साथ मतभेद की स्थिति उत्पन्न करा देंगे। ज्ञान जो शिक्षा जातक ग्रहण किए होगा उस शिक्षा का लाभ वो श्रेष्ठ लाभ नहीं ले पाएगा। व्यय के कारण, अपने संतान के अवगुणों के कारण ही जातक हमेशा परेशान रहेगा। यहां बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से अष्टम स्थान को देखेंगे। अष्टम स्थान को देखने के कारण कई बार जातक हीन भावना से ग्रसित होने लगना, एकाकी जीवन जीने लगना और अपने घर परिवार संतान के कारण, उनके रवैये के कारण, उनके व्यवहार के कारण घर परिवार से कटने लगेगा, दूर होने लगेगा। हालांकि यहां बैठे मंगल प्रॉफिट हाउस को देखेंगे, अतः जीवन काल में पैसे की कभी कमी नहीं रहने वाली है। जातक ये न के न प्रकार न, चाहे वो लाइजनिंग का काम करके, दलाली का काम करके या कोई और भी व्यापार करके, जहां जातक के पास ये श्रेष्ठ ज्ञान तो होगा ही, भले उसकी शिक्षा अधूरी रह गई हो, ये श्रेष्ठ ज्ञान जातक के पास होगा ही कि वो ये न के न प्रकारेण अपना बुद्धि, अपना विवेक, अपना दिमाग, अपना पराक्रम लगा करके पैसा अर्जित कर लेगा। तो पैसा तो वो खूब कमाएगा, व्यय भी उसका उसी प्रकार का होगा। अगर ऐसा जातक जमीन इत्यादि से संबंधित कार्य करेगा तो ज्यादातर कई मामलों में कोर्ट कचहरी का चक्कर उसे लगा रहेगा, लफड़े वाली जमीन वो ले लेगा, फंस सकता है। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं, मंगल की ये खुद की राशि है, अतः जीत सर्वथा आपकी ही होने वाली है। तो अगर यहां पर मंगल आपकी कुंडली में बैठे हैं और आप भूमि भवन, भूमि से संबंधित काम करते हैं तो आपको बिल्कुल निश्चिंत होकर के करना चाहिए, आपके लिए फायदेमंद है, नुकसानदेह नहीं है। षष्ठम भाव में आ जाइए, यहां पर वो लग्नेश की राशि में आकर बैठेंगे और बारहवें भाव का मालिक होकर के आके बैठेंगे तो श्रेष्ठ है। यहां पर पहले तो वो कारक होते हैं, ऊपर से विपरीत राजयोग बना देंगे। विपरीत राजयोग की परिभाषा समझा चुका हूं कि स्थितियां विपरीत हों तभी इसका लाभ मिल पाएगा। लेकिन यहां बैठे मंगल ऋण में डाल देते हैं, जातक ऋण में फंसेगा अवश्य जीवन काल में, तो पक्का है। पर मैं ये सलाह दूंगा कि मेरा अनुभव कहता है कि ऋण लीजिए, ऋण दीजिए कभी मत, क्योंकि ऋण देना आपके लिए सदैव नुकसानदेह सिद्ध होने वाला है। यहां बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से भाग्य भाव को देखेंगे, अद्भुत, आपको भाग्यवान बना देंगे, आपको श्रेष्ठ भाग्यवान बनाएंगे। चूंकि मंगल पापग्रह हैं और षष्ठम भाव में बैठ करके आपको शत्रुहंता बना देंगे। ऐसे जातक के शत्रु खूब होंगे लेकिन शत्रु नुकसान नहीं कर पाएंगे। यहां बैठे मंगल की सातवीं दृष्टि व्यय भाव पर पड़ेगी, तो मैं यही सलाह आपको बार बार दूंगा, उन्हीं की राशि है, सो अपना व्यय अपने ऊपर करिए, अपने सुखों पर करिए, अपने भौतिक सुखों पर करिए, अपने जरूरत की चीजों पर करिए, खूब घर बनाइए अपने लिए, ज्यादा बढ़िया है। अन्यथा आपका पैसा पक्का है दबा में जाएगा, पक्का है कोर्ट कचहरी में जाएगा अथवा पुलिस के पास जाएगा। वैसे तो मंगल का ही मंगल का ही घर है, लेकिन उस भाव को मंगल नुकसान कभी नहीं पहुंचाएंगे, पर फिर भी कहूंगा उनकी दृष्टि व्यय भाव पर पड़ रही है, अतः पैसे कहीं ना कहीं तो उनको खर्च कराने हैं, तो गलत जगह पर जाए, इससे अच्छा है अपने ऊपर कर लीजिए। अब ये मंग, द्वादशेश मंगल आकर के कुंडली के अगर बैठ जाते हैं सप्तम स्थान में, पत्नी के घर में, तो पुनः आप यहां पर मांगलिक हो गए। और यहां से भी देखा जाए तो मंगल अपनी ही राशि में बैठे हैं और अपनी मूल त्रिकोण राशि से वो वो छठवें और आठवें का संबंध बना रहे हैं। छठवें आठवें का संबंध वो बना लेंगे। लेकिन पुनः कहूंगा कि यहां पर मंगल रुचक राजयोग बना रहे हैं, अतः आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। लग्न को देखने के कारण आपके अंदर धैर्य की कमी ला देंगे, उग्रता आपके अंदर बहुत ज्यादा हो जाएगा। यहां पर बैठे मंगल कुंडली में चतुर्थ दसम भाव को देखेंगे जो पिता का घर है, और इसके कारण पिता के साथ सदैव मनमुटाव, मतभेद और साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव की समस्या आएगी। लेकिन मैं यहां बता दूं कि मंगल अत्यंत बली होकर के बैठे हैं और अगर डिग्री वाइज आपकी कुंडली में अच्छी स्थिति में है तो निश्चय ही ये मंगल आपको सारे सुख देने वाले हैं। विवाह के बाद आपका और विकास होगा, लेकिन चूंकि उनकी एक राशि बारहवें भाव में बैठी है, अतः बिना कुंडली मिलाए भूल से भी विवाह मत करिए, अन्यथा दाम्पत्य जीवन कोर्ट में जाएगा, ये तो पक्का है। यहां बैठे मंगल सबसे पहले तो कर्म स्थान को, फिर इसके बाद लग्न को और फिर धन को देखेंगे। धन को देखने के कारण धन की कमी जीवन काल में कभी नहीं होगी। ऐसा जातक अपने जीवन काल में खूब धन अर्जित करेगा और ये श्रेष्ठ धन देने वाला योग होगा। ससुराल पक्ष से भी कई बार धन मिलता है और कई बार पत्नी के आने के बाद धन की स्थिति बन जाती है जीवन काल में। आ जाइए कुंडली के अष्टम स्थान में, द्वादशेश आकर के अष्टम स्थान में बैठे हो तो यह भी विपरीत राजयोग है, guru की राशि है। अगर यहां पर वो अतिमित्र होकर के बैठे हैं तो आपके लिए ठीक है, आध्यात्म के दृष्टिकोण से ठीक है, और दुस्थान का मालिक आकर के दुस्थान में बैठा है अतः यह भी ठीक है, आपके लिए फायदेमंद है। अब आप वृषभ लग्न के हैं और आपकी कुंडली में मंगल जाकर के धनु राशि में बैठे हैं, यहां से बैठ करके अपनी चौथी दृष्टि प्रॉफिट हाउस पर डालेंगे, आय की कमी कभी नहीं होने देंगे, क्योंकि guru की मूल त्रिकोण राशि में बैठ करके guru की ही राशि को देख रहे हैं तो आय की कमी जीवन पर्यंत कभी नहीं होने देंगे। जातकों को एक नहीं कई एक क्षेत्र से अर्थ उपार्जन होता रहता है। उनकी दृष्टि धन भाव और पराक्रम पर पड़ने के कारण जातक पराक्रमी भी होगा, धन के मामले में श्रेष्ठ भी होगा, लेकिन उनकी दृष्टि यहां पर कुछ नुकसान भी पहुंचाएगी। उनकी दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़ने के कारण आपको वाणी के चलते परेशान होना पड़ेगा, अपनी ही वाणी से आपको दुख उठाना पड़ेगा, आपके छोटे भाई बहनों से आपके संबंध खराब करा देंगे। हो सकता है आपको अपनी अचल संपत्ति जो पैतृक संपत्ति है उसके लिए भी कई बार ये लड़वा देते हैं, परेशान करा देते हैं, भाई भाई में ही कलह करा देते हैं। अब आ जाइए ये मंगल जो कि आपकी कुंडली में बारहवें भाव के यानी वृषभ लग्न के हैं आप, तो आपकी कुंडली में द्वादशेश और द्वादशेश होकर के भाग्य भाव में बैठ जाएं तो यहां पर ये उच्च राशि में बैठेंगे। उच्च राशि में होने के कारण इनका रिजल्ट तो कम से कम श्रेष्ठ होगा। क्यों? क्योंकि यहां दो बात है, एक केंद्र त्रिकोण योग भी बनेगा, ये केंद्र में इनकी राशि और त्रिकोण का संबंध, तो ये श्रेष्ठ हो जाएगा। यहां पर बैठे मंगल आपको भाग्य भाव, आपका भाग्य अत्यंत श्रेष्ठ करेंगे। यहां मैं बता दूं कि यहां मैं बोलना भूल गया था कि अगर कुंडली में यहां मंगल बैठेंगे तो आप मांगलिक होंगे, और इस अवस्था में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा कि ये दाम्पत्य जीवन में कलह और कष्ट उत्पन्न कर सकते हैं, क्योंकि अष्टम भाव में बैठ करके ये दाम्पत्य को जरूर कमजोर करते हैं, यानी दाम्पत्य से सुख के भाव को कमजोर करा देते हैं। उचित होगा कुंडली मिलाकर के विवाह करिए। भाग्य भाव में बैठे हैं श्रेष्ठ है, रत्न धारण करने की आवश्यकता नहीं है। ये खुद ही उच्च राशि में बैठे हैं और व्ययेश होकर के उच्च भाव भाग्य भाव में बैठे हैं, तो आप धार्मिक बनिए, क्योंकि ये कुंडली का धर्म भाव है, ये मोक्ष का भाव है। तो मैं कहूंगा कि धर्म से जुड़े रहिए, सारे काम बनेंगे। जीवन में आप जो चाहेंगे उसी क्षेत्र में आपको सफलता मिल जाएगी। लेकिन ये याद रखना है कि इस भाव में बैठे मंगल उच्च राशि में 28 अंश तक रहेंगे, अतः उच्चता के मामले में तो कुछ विचार ही नहीं करना है। ये मंगल आपको हर तरह से लाभ देंगे। इनकी दृष्टि चौथी खुद के घर पर बारहवें भाव पर पड़ेगी, व्यय कराएंगे, सो आध्यात्म और धर्म में खर्च करिए, आपके लिए सर्वथा श्रेष्ठ बना रहने वाला है। पराक्रम पर और मां के सुखों पर दृष्टि उनकी पड़नी है, तो इसके चलते आप पराक्रमी तो होंगे ही, और भाग्य भाव में बैठ करके आपके सुखों के भाव को देख रहे हैं तो जातक अपने जीवन काल में एकाधिक जमीन, फ्लैट, वाहन इत्यादि क्रय करेगा। यहां एकाधिक जब भी मैं कहता हूं तो एक का मतलब दो नहीं, एक का मतलब बहुवचन में चले जाइए, चार पांच छह, जैसी जिसकी स्थिति, एकाधिक, एक से अधिक होना ही होना है। तो यहां बैठे मंगल अत्यंत श्रेष्ठ आपको लाभ दे देंगे। आ जाइए कुंडली के दसम भाव में, कर्म भाव में, यहां पर मंगल दिग्बली हो जाते हैं और ये मंगल अति विशिष्ट कारक भी होते हैं। द्वादशेश होकर के आकर के कर्म भाव में बैठे हैं, यहां पर बैठ करके लग्न पर अपनी दृष्टि डालेंगे और लग्न पर अपनी दृष्टि डालने के कारण व्यक्तित्व में आपके कुछ बदलाव लाएंगे। जल्दबाज वाली प्रवृत्ति आपके अंदर हो जाएगी, आपके अंदर उग्रता आ जाएगा, क्रोध आ जाएगा। हालांकि आप मेहनती बहुत हैं, पराक्रमी बहुत हैं और अपने पराक्रम से ही अपने जीवन काल में आप सफलता हासिल करने वाले हैं, लेकिन हमेशा कहूंगा कि यहां बैठे मंगल लग्न को देख रहे हैं, अतः अपने बड़ों की बात मानिए, मां की बात मानिए, पिता की बात मानिए, औरों की बात भी सुनिए, क्योंकि आप सुनते किसी की नहीं हैं। मेहनती तो आप हैं, आपके अंदर क्षमता भी है, आपने अपने आप को सिद्ध भी कर दिखाया है, लेकिन कई बार जरूरत पड़ती है कि औरों की बात को भी मान ली जाए, तो आप जरूर ऐसा करिए। यहां पर बैठे मंगल कार्य क्षेत्र में आपको सफलता दिलाएंगे, लेकिन पिता के साथ संबंध खराब करा सकते हैं और ये आपके उग्रता के कारण होगा। मां के साथ संबंध खराब करा सकते हैं, मां के स्वास्थ्य में कमी ला सकते हैं, तो ये थोड़ी समस्या जरूर ये देंगे। लेकिन मैं यहां यही कहना चाहूंगा कि इस मंगल का श्रेष्ठ लाभ आपको मिल सकता है अगर शनि के साथ इनका तात्कालिक मैत्री हो जाए, तो फिर इस मंगल से आपको निश्चय ही श्रेष्ठ लाभ मिल जाएगा। आ जाइए कुंडली के प्रॉफिट हाउस में, यहां बैठे मंगल से आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है, क्योंकि यहां पर बैठ करके पहले तो अपनी चौथी दृष्टि से धन भाव को देखेंगे, सातवीं दृष्टि से संतान भाव को और आठवीं दृष्टि से, आठवीं दृष्टि से ऋण भाव को देखेंगे। तो ऋण के चलते तो आपको कोई दिक्कत जीवन काल में नहीं होने वाली है। ऋण खूब लीजिए और ऋण से ही अपना घर भरिए। यहां पर बैठे मंगल जीवन काल में धन की कमी नहीं होने देंगे, आय की कमी नहीं होने देंगे। आय चाहे जिस रास्ते से भी आए, हां एक बात तय है कि मीन राशि वहां पर है, अतः एक क्षेत्र से नहीं कई एक क्षेत्र से आपके पास आय के रास्ते बनेंगे, लेकिन आय के रास्ते बने ही रहेंगे। क्यों? क्योंकि आप व्यय भी बहुत ज्यादा करेंगे। और साथ ही साथ आपको कहूं कि आपको अचल संपत्ति, पैतृक संपत्ति अगर है तो उसमें हो सकता है थोड़ी परेशानी उत्पन्न हो जाए, कलह की स्थिति उत्पन्न हो जाए, मतभेद की स्थिति उत्पन्न हो जाए। और साथ ही साथ कहूंगा कि हो सकता है एक आध गर्भ भी खराब करा दे, यानी संतान होने से पूर्व या बाद में भी गर्भपात की स्थिति उत्पन्न कराता है। हालांकि वहां बैठे मंगल षष्ठम भाव को देखेंगे, इसके चलते आप शत्रुहंता कहे जाएंगे, आपके शत्रु आपके नाम से कांपने वाले होंगे। आप एक श्रेष्ठ रणनीतिकार हैं और रणनीति से ही अपने जीवन को उच्च लेवल तक लेकर के आए हैं और आगे भी लेकर के जाएंगे, यानी कि ये बहुत श्रेष्ठ स्थिति बनी। आज आइए बारहवें भाव में, यहां पर बैठे मंगल स्वराशि के, निश्चय ही ये भी विपरीत राजयोग है और श्रेष्ठ है। यहां पर बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से पराक्रम, षष्ठम और साथ ही साथ सप्तम भाव को देखेंगे। आप जन्म लग्न से अब मांगलिक हैं, विवाह कुंडली मिलाकर के करिए, क्योंकि मंगल की दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ रही है, निश्चय ही आपका दाम्पत्य जीवन बहुत श्रेष्ठ होगा। लेकिन कुंडली मिलनी चाहिए, अगर नहीं मिलेगी तो दाम्पत्य जीवन खराब हो जाएगा, क्योंकि पत्नी का जो स्वभाव है वो उग्र होगा अथवा पति का स्वभाव उग्र होगा और आप शांत अपने आप में अपने आप में स्थिर होकर के काम करने वाले हैं, और उस अवस्था में अगर मंगल की दृष्टि दाम्पत्य पर पड़ रही है तो दाम्पत्य जीवन को ये कमजोर कर देंगे। ऋण भाव पर दृष्टि पड़ना कतई खराब नहीं, शत्रु भाव पर दृष्टि पड़ करके आपके शत्रुओं को ये कमजोर करेंगे, आपके शत्रु आपके सम्मुख कभी खड़ा नहीं हो सकेंगे। पराक्रम पर दृष्टि है, हालांकि उनकी नीच दृष्टि है, पर फिर भी पराक्रम भाव से कोई दिक्कत नहीं। हाँ, भाइयों से कोई सुख नहीं, भाइयों से, छोटे भाइयों से कोई सहयोग नहीं मिलेगा, बल्कि आप उनके लिए करेंगे और बाद में उनकी तरफ से आपको अपयश ही सुनने को मिलेगा। यहां पर बैठे मंगल आपके पैसे को गलत जगहों में बर्बाद करा सकते हैं, अतः एक सलाह दूंगा कि बुरे कामों में न जाएं, क्योंकि मंगल आपकी कुंडली में सप्तमेश भी हैं और साथ ही साथ वो द्वादशेश भी हैं, जाकर के बारहवें भाव में बैठे हैं। गलत चरित्र अपनाना आपके लिए सर्वथा नुकसान करने वाला है। गलत चरित्र से सर्वथा बचिए, अपने चरित्र को मजबूत बना करके रखिए। शराब और शबाब दोनों से जितना दूर रहेंगे उतना ही जीवन काल में आपको सफलता मिलेगी। आध्यात्मिक में तरफ जुड़िए, आध्यात्म से जुड़िए, आपको लाभ मिल जाएगा। प्रिय दर्शकों, आज मैंने आपको मंगल का प्रभाव बारहों भाव में, वृषभ लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव के बारे में बताया। आशा करता हूं यदि आपकी कुंडली वृषभ लग्न की है और मंगल किसी भी भाव में बैठे हैं तो आपने इनके प्रभाव को अपने लिए जान लिया है। यहां बता दूं कि मंगल का रत्न धारण मत करिए। मंगल को ठीक करना चाहते हैं, मंगल से अच्छा लाभ लेना चाहते हैं तो हनुमान जी की आराधना करिएगा। उनकी आराधना से मंगल अपने आप आपके जीवन काल में मंगल की स्थिति उत्पन्न कर देंगे। तो हनुमान जी की आराधना करके आप मंगल का श्रेष्ठ लाभ ले सकते हैं। अगर आप बड़े हैं, आपका छोटा भाई है और मंगल का श्रेष्ठ लाभ नहीं मिल रहा तो छोटे भाई का सम्मान करिए। छोटे भाई के सम्मान से, छोटे भाई को उसका हक देने से आपका मंगल ठीक हो जाएगा। तो आप ये करके मंगल का लाभ ले सकते हैं। अब जाते जाते कल के लिए प्रश्न, जन्म कुंडली में त्रिक भाव, जन्म कुंडली में त्रिक भाव किन किन भाव को हम त्रिक भाव कहते हैं? जन्म कुंडली में त्रिक भाव किन किन भाव को कहते हैं? आशा करता हूं कि आप सबों को यह पता होगा। न भी पता हो तो यह सोच के जवाब देने से मत चूकिए कि मुझे पता नहीं है, क्योंकि याद रखिए बताने में कोई बात याद नहीं रहती, लेकिन अगर कोई प्रश्न मैंने पूछा और आप गलत उत्तर भी दिए। और एक बात और, कई लोगों के पास यह विकल्प है कि कहीं किताब में देखें, गूगल पर देखें, नेट पर देखें, मेरे कई सारे वीडियोस हैं जहां मैंने बोला हुआ है वो देखें, औरों ने कई वीडियो बनाए हैं वहां जाकर के देख लें। लेकिन उचित हो कि आपको जो आता हो वो जवाब दीजिए, क्योंकि कल जब आप इसका जवाब सुनेंगे और तब आपके दिमाग में वो बात बैठ जाएगी और हमेशा के लिए बैठ जाएगी, आप फिर कभी भूलेंगे नहीं। क्योंकि गलती से जब हम सीखते हैं तो बहुत श्रेष्ठ सीखते हैं। तो मेरी राय यही है कि कहीं और से कॉपी करके बताने की जगह आपको जो आता हो वही जवाब दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। कल पुनः आप सबके सम्मुख हाजिर हाजिर होऊंगा मिथुन लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर के। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।